हे फ्रेंड्स, देखिए हमारे Share market में जो है सरकारी कंपनियों के साथ साथ प्राइवेट कंपनियां भी बहुत सारी हैं, इनका दबदबा है। अभी कुछ समय तक आपने देखा होगा कि भारत सरकार की जो कंपनियां थी उनका मार्केट कैप सबसे ज़्यादा था Share market में, लेकिन अभी जो है टाटा ने उनको बीट किया है और फर्स्ट नंबर पे टाटा है, मतलब प्राइवेट सेक्टर है जो कि टॉप पर है हमारा इन्वेस्टमेंट के हिसाब से। और ये कंपनियां जो भी हैं देखिए डिविडेंड भी बहुत अच्छा देती हैं। तो देखिए आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी कंपनियां देखने वाले हैं, कम से कम तेरह चौदह कंपनियां होंगी जो हमें डिविडेंड तो देती ही हैं, साथ में हमारा ग्रोथ भी बहुत अच्छी करती हैं। क्योंकि हमारी देखिए डिविडेंड इनकम जो होती है एक साइड इनकम होती है और इससे हमारा एक्स्ट्रा खर्च चल, खर्च जो है हमारे चल जाते हैं और जो हमारे पैसे की वैल्यू है वो हमारे स्टॉक्स में बढ़ती रहती है। तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सी ये कंपनियां हैं। तो इसमें जो देखिए हमारी पहली कंपनी है उसका नाम है नेशनल एल्युमिनियम और ये सरकारी कंपनी है और ये जो डिविडेंड देती है आठ परसेंट तक का डिविडेंड देती है। एल्युमिनियम का प्रोडक्शन ये कंपनी हमारी करती हुई दिखाई देती है हमें। दूसरी कंपनी है आर ई सी लिमिटेड और ये जो कंपनी है ये देती है nine point two eight percent का डिविडेंड। साथ ही साथ देखिए इसका जो शेयर प्राइस है, शेयर प्राइस भी बहुत थोड़ा सा है इसका, छोटा सा सौ रुपये के आसपास ये ट्रेड करता है ये शेयर। तो सस्ता शेयर है और अच्छा डिविडेंड हमें सस्ते शेयर में मिल जाता है इसमें। और ये भी एक सरकारी कंपनी है हमारी, ये सार्वजनिक सेक्टर की एक कंपनी है। अगली कंपनी है बानको प्रोडक्ट लिमिटेड और ये जो कंपनी है देखिए शानदार, देखिए कितना अच्छा डिविडेंड ये देती है, दस परसेंट का डिविडेंड। और ये जो है ये प्राइवेट सेक्टर की जुड़ी हुई कंपनी है, इसकी जो हमारी ग्रोथ होती है, जो हमारा इसका सी ए जी आर है वो भी शानदार है इसका। इसी क्रम में हमारी अगली कंपनी है देखिए स्टैंडर्ड इंडस्ट्री, सात पॉइंट वन फोर परसेंट का डिविडेंड और तीन सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट से ज़्यादा का इसका आर ओ ई है। तो आर ओ ई बहुत अच्छा है इसका, बहुत शानदार कंपनी है, टेक्सटाइल से जुड़ी हुई ये कंपनी है। सिर्फ तीस रुपये का इसका करंट प्राइस अभी चल रहा है, तीस या इकतीस रुपये चल रहा है अभी। इन फ्यूचर इसका हमें जो शेयर प्राइस है वो भी हमें बहुत बढ़ता हुआ दिखाई देगा। बहुत शानदार रिटर्न ये कंपनी हमें देते हुए दिखाई दे सकती है। इसमें अभी प्रमोटर्स भी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं अपनी। फिर आती है हमारी गेल इंडिया लिमिटेड और ये जो गेल है ये देती है देखिए six point eight six percent का डिविडेंड और ये भी सौ डेढ़ सौ के आसपास इसका करंट प्राइस है, बहुत छोटा सा। और ये सरकारी कंपनी है हमारी और आपने देखा होगा ये गैस वगैरह में कामकाज करते हुए हमें दिखाई देती है। देखिए इस क्रम में ऐसी कंपनियां भी हैं जो चार सौ परसेंट तक भी डिविडेंड देती हैं। और इसी में अगली जो कंपनी है हमारी वो है तेरह पॉइंट उन्नीस परसेंट का डिविडेंड देने वाली R S W M limited. ये जो कंपनी है ये एक प्राइवेट कंपनी है।
फिर आती है फिर से एक सरकारी कंपनी, कंपनी का नाम है ऑयल इंडिया लिमिटेड और 6.82% का डिविडेंड कंपनी ये देती है। इसमें सरकार की बहुत बड़ी हिस्सेदारी है और ये हमारा पेट्रोल डीजल में काम काज करते हुए हमें दिखाई देती है। ऑयल का जितना भी कामकाज होता है उसमें काम करती है। इसके बाद नेक्स्ट कंपनी है हमारी ओरेकल फिनसर्व सर्विसेज और इसका डिविडेंड थोड़ा इसका कम है 6.34%, लेकिन इसकी जो हमारी ग्रोथ है, जो इसका सी ए जी आर है, बहुत शानदार है और अगला बजाज फाइनेंस भी हमें ये देख बनते हुए दिखाई दे सकता है। अगली कंपनी है देखिए हमारी सबकी फेवरेट कंपनी का नाम है वेदांता लिमिटेड। माइनिंग में कामकाज करते हुए दिखाई देती है। एक लाख अट्ठारह हज़ार छः सौ तिरपन करोड़ की कंपनी, 319 का भी करंट प्राइस इसका चल रहा है और डिविडेंड यील्ड है इसका देखिए 21.5% का, तो साढ़े इक्कीस परसेंट का इसका डिविडेंड यील्ड है। बहुत शानदार डिविडेंड देती है कंपनी और रिटर्न तो कितने शानदार देती है। इसको आप ऐसा समझिए कि 2003 में इसका प्राइस था डेढ़ रुपये, एक रुपया तीस पैसे का और आज है तीन सौ उन्नीस रुपये का, तो कितना गुना पैसा इसने कर दिया है और डिविडेंड तो जो दिया है उसको दिया ही है। नेक्स्ट कंपनी है हमारी एल्सिड इन्वेस्टमेंट लिमिटेड और ये एनबीएफसी कंपनी है। और देखिएगा आप कि इसने जो है, जो हमारा एशियन पेंट है, कितनी बड़ी कंपनी है एशियन पेंट, उसमें भी 2.95% की ये हिस्सेदार है। इसने इसमें स्टेक खरीदा हुआ है। सिर्फ 6 लाख का इसका मार्केट कैप है, लेकिन डिविडेंड यील्ड देखिए 490% का डिविडेंड यील्ड इसका है। लास्ट कंपनी हमारी टपारिया टूल्स लिमिटेड और ये कंपनी देखिए 1421% का डिविडेंड, कितना बड़ा डिविडेंड ये कंपनी हमें देती है। और इसी कारण से जो ये हमारी टपारिया टूल है और एल्सिड इन्वेस्टमेंट, ये दो कंपनियां जो हैं जिसके पास भी इनके शेयर हैं वो शेयर को बेचते ही नहीं हैं, तो इसमें ट्रेड बहुत कम होता है। कई कई बार तीन तीन चार चार महीनों में एक एक दिन ट्रेड होता है। इसमें लोग बेचने को राजी नहीं होते। ऐसा नहीं है कि मार्केट में ऑर्डर नहीं आते हैं, बाइंग ऑर्डर आते हैं, लेकिन सेलिंग ऑर्डर इसमें कोई भी नहीं आता है। बड़ा मुश्किल से किस्मत वालों को ही ये दोनों शेयर मिलते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और इन्वेस्टमेंट की देखिए कोई भी सलाह नहीं है, सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ये वीडियो था। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।